हेलो दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। आज मैं बात करने वाला हूं कि यदि आप एक यूट्यूबर हैं, यूट्यूबर बनना चाहते हैं तो आपके मन में एक प्रश्न होगा, यही प्रश्न होगा कि एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार Watchtime अगर ये अगर एक साल में Complete नहीं होता है तो क्या होगा? क्या मैं मुझे दूसरा चैनल बनाना पड़ेगा या फिर इसी चैनल पे मैं काम करके अपना चैनल मोनेटाइज कर सकता हूँ? तो इसी के बारे में हम आपको बताने वाला हूँ। जैसे कि मान लीजिए यदि आप जैसे सोच रहे हैं वैसे हम भी सोचते थे जब नया नया यूट्यूबर बना था, ठीक है, कि एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार Watchtime यदि एक साल में नहीं Complete होता है तो मेरा क्या होगा, क्या मुझे फिर से दूसरा चैनल बनाना पड़ेगा या फिर इसी पे काम करना पड़ेगा। तो मैंने भी कई लोगों से कई लोगों का वीडियो देखा और सीखा और जाना उसके बारे में। उसके बाद हम आपको आप इसके बारे में बता रहा हूँ, ठीक है। तो यदि आपका एक चैनल है और दो तीन साल हो गया है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। यदि आप चाहते हैं उसी पे काम करना तो करिए, मैं यही सलाह दूंगा कि उसी पे काम करिए या फिर आपको नया चैनल बना के आ, काम करिए। यदि आप बीच में छोड़े हैं तब, यदि आप मान लीजिए दो साल पहले चैनल बनाए हैं और उस पर एक दो महीना काम करके फिर छोड़ दिए हैं और फिर एक साल दो साल बाद फिर चाहते हैं कि उसी पर काम करना, तो इस कंडीशन में आपको दूसरा चैनल बनाना चाहिए और दूसरा चैनल बनाने के बाद उसके बाद उस पर काम करना चाहिए, ठीक है। लेकिन यदि आपके मन में ये क्वेश्चन है कि यदि एक एक साल में एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार Watchtime नहीं Complete होता है तो क्या मुझे दूसरा चैनल बनाना पड़ेगा, तो नहीं, ऐसा नहीं है भाई, ऐसा नहीं है। आपको दूसरा चैनल नहीं बनाना पड़ेगा, उसी पे काम करिए। जैसे कि होता क्या है, यदि आप तीन सौ पैंसठ दिन में आपने एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार Watchtime complete कर दिया और कोई कम्युनिटी गाइडलाइंस स्ट्राइक नहीं है या कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं है आपके चैनल पे, तो आप यूट्यूब का मेंबर बन सकते हैं। तो यदि आपने एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार Watchtime एक साल में आपका नहीं Complete हुआ, आप चाहते हैं उसी पर काम करना तो करिए। जैसे कि होता क्या है, यदि लास्ट तीन सौ पैंसठ दिन, जैसे कि मान लीजिए आपका चैनल का हो गया तीन सौ पैंसठ दिन का एक साल होता है, आपका चैनल का हो गया तीन सौ सत्तर दिन, ठीक है, पैंसठ दिन, पाँच दिन एक्स्ट्रा हो गया, एक साल से बेसी हो गया, ठीक है। तो आपका जो चैनल है उधर से पाँच दिन छोड़ेगा और इधर से जोड़ेगा, ठीक है, उधर जो पीछे है, पीछे का जो दिन है वो छोड़ देगा और आगे से जोड़ेगा। उस उस पीरियड में, उस समय में आपका एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार Watchtime complete होना चाहिए, ठीक है। यदि इस समय में आपका एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार Watchtime और आ, कोई कम्युनिटी गाइडलाइंस स्ट्राइक नहीं है और ना ही कॉपीराइट स्ट्राइक है, तो आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। तो आप घबराइए मत। मेरे मन में यही प्रश्न था जब मैं एक यूट्यूबर बनना चाहता था, ठीक है, क्या एक साल में एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार Watchtime नहीं Complete हुआ तो क्या उस चैनल को छोड़ के दूसरा चैनल बनाना पड़ेगा? नहीं, ऐसा नहीं है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि इस बात से आप बहुत संतुष्ट होंगे। यदि आपको कुछ और भी जानना है यूट्यूब से रिलेटेड तो मेरे चैनल को subscribe कर लें। Thank you.